29 एप्रिल को महिंडरा की निव सब पॉर्मिटर SUV एक्सवी 3XO लॉंच होने वाले है जो कि अभी मिल रही एक्सवी 3W का रेप्लेस्मेंट होगी जैसे एक्सवी 5W का रेप्लेस्मेंट एक्सवी 7W है तो इस वीडियो में हम निव एक्सवी 3XO की बारे में बारी कनफर्म चीज़ें बताने वाले हैं फर्स एक्स्टीरियर महिंडरा एक्सवी 3XO रोड़ पे कई बार स्पाय हुई है एड़ एवन महिंडरा ने भी इस कार का एक्स्टीरियर डिजाइन और्मोंस सौव कर दिया है टीजर में स्पैसिलियर रियर प्रोफाइल एकदम क्लेरली दिख रहा है इस टीजर में जिसमें आपको अभी मिलने वाले एक्सवी 3W की कंपेर में टोटली डिफरेंट रियर बंपर एंड टोटली डिफरेंट टेल लाइट्स मिलती हैं आपको एक्सवी 3XO में LED कनेक्टेल लाइट्स मिलेंगी जो अभी इस सेग्मेंट की बाकी सानी कार्स में हमने दीखा है एंड फ्रंट से महिंद्रा ने ओफिसली पूरा फ्रंट प्रोफाइल सोव नहीं किया बट स्पाइशोट्स के इसाप से हम ये तो एजिली कह सकते हैं कि एक्सवी 3XO का फ्रंट प्रोफाइल भी अभी वाली एक्सवी 3W से तोटली डिफरेंट होगा जिसकी एक जहलक भी इस टीजर में सोव हुई है जिसमें आपको न्यों C-shaped LED DRL मिलेगी और न्यू LED हैडलाइट्स मिलेगे और ओवर उन फ्रंट पंपर भी न्यू एंड ज्यादा अप्राइट मिलेगा बढ़ हां साइट से ये कार ओल्मोस एक्सवी 3W से सिमिलर ही लगीगी और आपको डामेंस भी मोर एं लेस तेम ही मिलेगे बढ़ हां बोल्ट स्पेस में थोड़ा एंक्रिमेंट जरूर देखने को मिलेगा पर स्टिल इस सेग्मेंट की बाकी सारी कार्ण की कमपेर में बोल्ट स्पेस कम ही रहेगा और वन अफ दमोस्ट इंपोर्टन चीज जो इस टीजर में कंपम हुई है वह है पैनरॉमिक सुनरूफ एक्सवी 3100 में आपको पैनरॉमिक सुनरूफ मिलेगा जो अब तक की इस सेग्मेंट की किसी भी कार में देखने को नहीं मिला था पेनरोमिक संरूफ हमने अब तक 4 मिटर से ज्यादा वाली कार्स में ही देखा है बट एक्सवी 3100 फर्स्ट कार्गों की जिसमें अंडर 4 मिटर की डामेंसल्स में भी पेनरोमिक संरूफ मिलेगा इसकेसिवा आपको न्यो डिजाइन के 60 रिंज के यमोई वील्स भी मिलेंगे जो डबल लेयर होंगे जैसे फ्यूचर में यह स्वेम ऐनोई विल्स एक्सवी 3100 के इलेक्टरिक वर्जन में भी यूज हो सकता है So exterior से XV3100 एक feature-backed and good-looking car होने वाली है Second, interior महिन्मरा ने official teaser में XV3100 का interior भी soak कर दिया है जो के recent में update हुई XV4W EV से similar interior होने वाली है जिसमें आपको XV4W वाली same dual screen भी मिलेगी यानि कि आपको 10-inch की infotainment and 10-inch का digital cluster मिलेगा और overall dashboard भी XV4W से similar मिलेगा बन आपको प्रोपर Adronux connected features मिलेंगे जो आप smartphone या smart port से भी remotely access कर पाएंगे जैसे XV7W में हमने देखा है और आपको अब new climate control unit भी मिलेगा जो भी dual zone climate control होगा जैसे आपने XV4W में देखा है इसके चिमा आपको rear AC vents, cruise control, leather seats, 360 camera and ventilated seats का option भी मिलेगा So in short, XV3W के interior में जो जो कमी थी वो अब सब sold हो गई है आपको XV3Xो में almost सारे modern features मिल जाएंगे आपको TGDI petrol engine में अब प्रोपर 6-speed torque converter automatic transmission भी मिलेगा and बाकी दोनों variants में पहले जैसे AMT मिलेगा 4. Safety कई सारे rumors ऐसा कह रहे हैं कि XV3Xो में ADAS आएगा But according to our sources and spy source, I don't think XV3Xो में ADAS आएगा Because अब तक एक भी sources or spy source में ADAS के बारे में थोड़ी भी hint नहीं मिली So XV3Xो में ADAS के chances तो बहुत ही कम है But हाँ, आपको 6 airbags, ABS, EBD, electronic stability control and TPMS जैसे safety features तो मिलेंगे हैं जिसमें 6 airbags अब सारे variants में standard मिलेंगे 5. Launch date and price 29 April 2024 को XV3Xो launch होने वाली है And यह तो फियोर है कि XV3Xो की price XV3Xो से ज्यादा ही होगी Because old XV3Xो के compare में XV3Xो में कई सारे improvement and updates हुए है So आप XV3Xो के best variant के price 8.5 से 9 लिग तक expect कर सकते हो And top turbo TCDI automatic variant के price 14 तू 14.5 लिग तक expect कर सकते हो जोकि अभ्यवाली XV3Xो तर्बो स्पोर्ट से 1 लाग तक ज्यादा होगी But अभी Nexon and Sony DSS up और MetroCard के top variants भी almost 14 तू 15 लिग तक जा रहे हैं So competitions के हिसाब से यह price is justified होगी तो यह ती सारी confirm details about upcoming XV3Xो तो आपका क्या opinion है XV3Xो के बारे में क्या XV3Xो success जाएगी आपका opinion हमें comment section में जरूर बताएगा So बस आज के इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आपसे next वीडियो में और जान से पहले अगर आपने मारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दिजेगा और उस बेन आइकर मटन को दबा दिजेगा Thank you